कोई जो डारे तुम पे नयनवा, देखा न जाए मो पे सजनवा। नमस्कार, मैं हूं मयूर। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या वो गलतियां हैं जो आपको अवॉइड करनी है Performance के टाइम या Performance से पहले। मुझे अक्सर बहुत सारे सवाल लोग पूछते हैं कि गाने से पहले कितना riyaaz करें, कब riyaaz करें, या क्या खाएं क्या ना खाएं। तो कुछ ऐसी गलतियां जो आपको अवॉइड करनी है, जो आपको नहीं करनी है, वो इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। इसी तरह के मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर Subscribe करें और साथ ही बेल आइकन को दबाएं। म्यूज़िक से जुड़ा अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं अपने आने वाले वीडियोस के माध्यम से आपकी हेल्प करूंगा। सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं ये गलती करने के कि जिस दिन हमारा Performance है, यानी कहीं परफॉर्म करना है, किसी गैदरिंग में गाना है, उसी दिन हम बहुत सारा riyaaz करने लगते हैं। जैसे रात को प्रोग्राम है, रात को कहीं गाना है, तो सुबह से riyaaz करने लगे हुए हैं। यानी कि जिस चीज़ को पूरा रेस्ट मिलना चाहिए था उसको आपने पहले ही थका लिया। उस दिन, जिस दिन आपकी Performance है, या सुबह हो या दोपहर को या शाम को हो, उस दिन आपको riyaaz बिल्कुल नहीं करना है। एक दिन पहले तक आप जितना मर्जी कर लीजिए, लेकिन उस दिन riyaaz करने के बाद जब आप सोने जाएं तो उसके बाद अगल, अगले दिन आपकी सिर्फ Performance ही होनी चाहिए, कोई गाना आपको riyaaz नहीं करना है। हाँ, बिल्कुल Performance के टाइम उससे पहले वार्म अप वगैरह कर सकते हैं, वो riyaaz में नहीं माना जाता है कि आप सुबह riyaaz करने बैठे। ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि आप गले को उस दिन बिल्कुल रेस्टेड, बिल्कुल तरोताज़ा रखें। अगर आपने उस दिन riyaaz नहीं किया तो आपको गाते टाइम बहुत अच्छा फील होगा और बहुत अच्छी आपकी जो है Performance गायकी रहेगी। लेकिन अगर आप riyaaz करते हैं सेम डे तो उस दिन आपको उतना अच्छा फील नहीं आएगा। वैसे riyaaz डेली करना चाहिए। सो पूरी तैयारी जो आपको करनी है, जितनी मेहनत करनी है, एक दिन पहले तक कर लें। उस दिन जिस दिन गाना है कहीं, उस दिन आपको बिल्कुल riyaaz नहीं करना है। गाना नहीं है, पढ़ सकते हैं, याद कर सकते हैं, लेकिन जैसे जम के riyaaz करते हैं वो नहीं करना है। दूसरा चीज़ मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि कई बार हम बहुत एक्साइटेड होते हैं और मन नहीं मानता है गाने के लिए, तो कई बार देर रात तक भी प्रैक्टिस करते रह जाते हैं। वो भी आपको नहीं करना है। आपकी नींद पूरी होना बहुत ज़रूरी है। जिस दिन आपकी नींद अच्छी होती है उस दिन आपका गला, आपकी आवाज़ भी बहुत अच्छी होती है। तो आपकी नींद पूरी होना बहुत ज़रूरी है। पूरा नींद लें जितना आप अच्छे से सो सकते हैं, उसके बाद ही आप फ्रेश उठेंगे पूरा, और वही आपके लिए अच्छा है Performance के लिए। आपको मन बहुत अच्छा रहेगा और आपकी आवाज़ बहुत अच्छी रहेगी। सो रेस्टेड होने चाहिए आप, रात को अच्छी नींद आपको लेनी है। तीसरा पॉइंट मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा, गाने के बिल्कुल ठीक पहले आपको चिकनाई वाले प्रोडक्ट जो है अवॉइड करने चाहिए, जैसे कि तली हुई चीज़ें या डेयरी प्रोडक्ट, इस तरह की चीज़ें गाने से ठीक पहले Performance वाले दिन, उस दिन आप अवॉइड कर सकते हैं। कहने का मतलब यह कि कोई रिस्क ना लिया जाए। हो सकता है आप उसके बाद भी बहुत अच्छा गाएंगे, लेकिन आप ये चीज़ अवॉइड कर सकते हैं। बहुत ठंडा, आइस वगैरह ये सब आप अवॉइड करें। गुनगुना पानी लें, वो आपको बहुत अच्छा जो है फील देगा, यानी कि हल्का गर्म पानी वो आप ले सकते हैं। ऐसी बहुत ज़्यादा चीज़ें ना लें जिससे आपका गला सूखे, कॉफ़ी वगैरह ना लें। पानी को पी सकते हैं आप, लेकिन बहुत ठंडा पानी नहीं पीना है आपको। और जिस जगह भी परफॉर्म कर रहे हैं आप, तो ऐसा ध्यान में रखें कि जो आउटपुट की जो साउंड है, यानी जो आपकी आवाज़ और म्यूज़िक का जो आउटपुट है, वो आपको बराबर सुनाई देना चाहिए। यानी ऐसी जगह पर खड़े ना हो कि आपको ख़ुद को बहुत अच्छी साउंड नहीं आ रही है। आप अगर थोड़ा सा भी आपको कम सुनाई दिया या बीच में थोड़ी देर के लिए भी आपसे आउट हुआ, तो हो सकता है कि आपको ताल या अपने सुर से जो है उतना कनेक्शन ना मेंटेन कर पाएँ आप। तो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने लिए कुछ इंतज़ाम ऐसा ज़रूर करें, या तो अपनी तरफ एक मॉनिटर रखवाएं या ऐसी जगह पर खड़े हों जहां आप खुद को अच्छे से सुन सकते हैं जो आउटपुट है उसके द्वारा। इन सारी बातों में सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण पॉइंट है, जो मैंने सबसे पहले आपसे शेयर किया कि riyaz, एक दिन पहले तक जम के riyaz करें, उस दिन आप अपने गले को रेस्ट दें, उससे आपकी आवाज़ पूरी ताज़ा रहेगी और आप बहुत अच्छा फील कर पाएंगे गाते टाइम। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। I hope ये टेक्निक्स, tips आपको ज़रूर हेल्प करेंगे और आपके सारे कन्फ्यूजन शायद दूर हो पाएंगे। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.